कि आपके फ़ोन का Camera भी ओपन नहीं हो रहा है। जब भी आप अपने फ़ोन के Camera को ओपन करने जा रहे हैं तो क्या आपको भी कुछ ऐसा एरर देखने को मिल रहा है, the camera device encountered a fatal error, report dismiss का एरर आ रहा है। तो ऐसे में आप अपने मोबाइल फ़ोन के Camera को ओपन नहीं कर पा रहे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास कोई सा मोबाइल फ़ोन क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix या मोटोरोला, कोई सा फ़ोन क्यों ना हो, तो अगर आपको भी Camera को ओपन करने के टाइम ये एरर आ रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको टोटल दो ऐसी सेटिंग बताऊंगा, जिन दो सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ 101% आपको बताऊंगा इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन होगा नेटवर्क एंड इंटरनेट का, दूसरा कनेक्टेड डिवाइस का, तीसरा ऑप्शन होगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। तो यहाँ पर मुझे ऐप्स एंड नोटिफिकेशन है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन दिख रहा हो। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशंस को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशंस को निकालेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन में Camera को निकाल के लाना है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा, आपको अपने मोबाइल फोन को यहाँ पर ओरिजिनल Camera को निकालना है, ना कि डुप्लीकेट Camera. तो दोस्तों क्या होता है ना कि कभी कभी मैं अपने प्ले स्टोर से थर्ड पार्टी Camera पे इंस्टॉल करते हैं, जैसे कि ब्यूटी प्लस आ गया, एच डी Camera आ गया, उनमें छोटे मोटे ज़्यादा फिल्टर दिए रहते हैं, तो उन चक्करों में प्ले स्टोर से थर्ड पार्टी Camera पे इंस्टॉल करते हैं तो उनके थ्रू भी कभी कभी हमारे मोबाइल फोन में वायरस आ जाता है, तो जिसके चलते आपको Camera में ये सब प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन में डुप्लीकेट Camera को नहीं निकालना है, ओरिजिनल Camera को लेना है। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा मोबाइल फोन का अपना Camera, तो इस Camera पर आपने क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप Camera पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आएगा। तो यहाँ पर आपको पहला होगा नोटिफिकेशन, दूसरा परमिशन, तीसरा स्टोरेज एंड केची। तो आपको स्टोरेज एंड केची के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज एंड केची के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन होंगे, क्लियर स्टोरेज का, क्लियर केची का। यहाँ पर आपको हरगिज पहले क्लियर स्टोरेज नहीं करना है, तो यहाँ पर आपको पहले क्लियर केची करना है। तो जैसे ही आप क्लियर केची करेंगे उसके बाद आपको क्लियर स्टोरेज के आइकन पर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। पहले आपको क्लियर केची करना है, फिर क्लियर स्टोरेज करना है, फिर आपको एक स्टेप बैक आना है। तो जैसे ही एक स्टेप बैक आएंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फोर स्टॉप, तो आपको फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। तो फोर स्टॉप को ओके करने से ये बेनिफिट होगा, जो भी आपके Camera में छोटे मोटे ग्लिच आ रहे होंगे तो ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएंगे। तो जैसे ही आप ये वाली सेटिंग करेंगे उसके बाद वापस से आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना है। तो जैसे ही मोबाइल की होम स्क्रीन पर आएंगे, अब आपको लास्ट एंड फाइनल सेटिंग करनी होगी। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने को जो भी ऑन ऑफ बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना होगा। तो जैसे ही लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन होंगे, इमरजेंसी का, लॉकडाउन का, पावर का। तो आपको पावर वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप पावर वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन होंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। तो आपको अपने मोबाइल फोन को एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट कर देना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, रिस्टार्ट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। रिस्टार्ट करने से सिर्फ आपकी रीसेट सेटिंग होती है, सेटिंग कोई रीसेट बचता है, बाकी आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होता। डिलीट आपके मोबाइल फोन में डेटा तब होता है जब आप अपने मोबाइल फोन में फॉर्मेट लगाते हैं। तो रिस्टार्ट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन को रिस्टार्ट कर देंगे तो रिस्टार्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन के Camera को ओपन करना है।
तो जैसे ही आप Camera को ओपन करने जाएंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। तो जैसे ही आप परमिशन को अलाउ कर देंगे तो आपको आएगा वाइल यूजिंग the app, तो आपको वाइल यूजिंग the app के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो अब आएगा आपको अल्ट्रा वाइड एंगल मोड। तो आपको अल्ट्रा वाइड एंगल मोड के इस डब्बे के सेंटर में क्लिक करना है। तो जैसे ही डब्बे के सेंटर में क्लिक करेंगे, ये देखिए आपका Camera यहाँ पर ओपन होकर आ गया। तो जैसे यहाँ पर मैं सेल्फी लेता हूँ, देखिए यहाँ पर मेरी सेल्फी भी ओपन होकर आ रही है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप जो Camera की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.